हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं सीए शमसुल आरफीन आप सबका स्वागत कर रहा हूं एक बार फिर इस Income Tax Practitioner Course में। और फ्रेंड्स, हमारा जो चैप्टर चल रहा था उसका नाम है इनकम फ्रॉम बिजनेस और प्रोफेशन। इसमें हमने काफ़ी सेक्शंस कवर कर लिए थे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे videos पसंद आ रहे हों तो videos को लाइक करो, channel को सब्सक्राइब करो और अपने फ्रेंड्स तक मेरे videos को शेयर करो। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं आगे। अभी तक हम ये कवर कर रहे थे कि वो कौन-कौन से खर्चे हैं जो आप प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में अगर लिखते हो तो आपको अलाउ हो जाते हैं। ये अभी तक हमने पिछले लेक्चर्स में पढ़ लिया था। जिन्होंने मेरे प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वो मेरे channel पे जाके पहले प्रीवियस videos को देख लें, ताकि उनको जो आज का videos है वो और अच्छे से समझ में आ जाए। और जो लोग Income Tax, GST या फिर GST प्रैक्टिशनर बनना चाहते हैं, Income Tax में लीगल कंसल्टेंट बनना चाहते हैं, ऐसे ही लोगों के लिए मैं अपने channel पर लाता रहता हूं ऐसे ही, आ, कोर्सेज, लेक्चर्स। तो अगर आप भी इसी फील्ड में अपना Career बनाना चाहते हैं तो मेरे channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब हम चलते हैं अपने मेन पार्ट की तरफ। Income From PGBP में वो कौन-कौन से खर्चे हैं, वो कौन-कौन से एक्सपेंडिचर हैं जो अगर आपने प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में लिख दिए तो वो आपको अलाउ नहीं होते हैं, वो क्या हो जाते हैं, डिसअलाउ हो जाते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे डिसअलाउ होने वाले खर्चे Under Section 40A। उसमें पहला नंबर आता है interest royalty fees for professional services. अगर आपने कोई रॉयल्टी फी पे करी है किसी प्रोफेशनल सर्विस के लिए, कहां पर, आउटसाइड इंडिया में, ठीक है, इसका खर्चा तो मिल जाता है, लेकिन आपको इसके ऊपर टीडीएस भी काटना होता है। अच्छा, किस पेमेंट पे टीडीएस काटना है, किस पे नहीं काटना है, ये हम डिटेल में पढ़ेंगे टीडीएस के चैप्टर में। आज हम लोग पढ़ रहे हैं कि अगर आपने कोई ऐसी पेमेंट करी जिस पर आपको टीडीएस काटना था और आपने नहीं काटा, तो ऐसा कोई भी खर्चा आपको अलाउ नहीं होगा। समझ गए दोस्तों? तो अगर आपने किसी प्रोफेशनल सर्विस के लिए रॉयल्टी फीस दी आउटसाइड इंडिया और टीडीएस काटना भूल गए, तो भैया प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में वो अलाउ नहीं होगा, वो डिसअलाउ हो जाएगा Income Tax में। ठीक है फ्रेंड्स, और देखते हैं कौन-कौन से खर्चे हैं। अगर आपने किसी रेसिडेंट को कोई भी पेमेंट दिया, चाहे सैलरी या कोई रेम्यूनरेशन, कुछ भी ऐसा कुछ भी पे किया किसको, किसी रेसिडेंट को, जिसके ऊपर टीडीएस काटने की रिक्वायरमेंट थी और आपने टीडीएस नहीं काटा, तो ऐसा कोई भी पेमेंट, कोई भी एक्सपेंडिचर जो आपने बिना टीडीएस काटे प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में लिख दिया, डिसअलाउ हो जाएगा। ठीक है, जैसे उसमें कौन-कौन से खर्चे कवर हो रहे हैं, कोई भी इंटरेस्ट, कोई कमीशन, कोई रेंट, कोई टेक्निकल प्रोफेशनल सर्विस के लिए कोई फीस, कोई रॉयल्टी, कोई कॉन्ट्रैक्टर को पेमेंट, इन सारी चीज़ों पर टीडीएस काटना मैंडेटरी है। अगर आपने टीडीएस नहीं काटा तो भैया आपको ये खर्चे अलाउ नहीं होंगे, ये खर्चे अलाउ नहीं होंगे, आपका प्रॉफिट बढ़ जाएगा, प्रॉफिट बढ़ जाएगा, आपको टैक्स ज़्यादा पे करना पड़ेगा। तो हमेशा ध्यान रखिए जब भी आप ये खर्चे करिए, और अगर इसके ऊपर टीडीएस काटना है तो ज़रूर काटिए। ठीक है, दूसरा, अगर आपने किसी भी तरीके का टैक्स लिख रखा है, जैसे सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स, जो शेयर मार्केट में जो शेयर्स वगैरह हम लोग सेल परचेस करते हैं तो उसके ऊपर एसटीटी पे किया जाता है। फ्रिंज बेनिफिट टैक्स होता है, जो एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स, कोई सर्विसेज देते हैं तो एम्प्लॉयर के ऊपर एक तरीके का टैक्स आप कह सकते हो कि ये लगता है। कोई Income Tax, वेल्थ टैक्स, हालांकि वेल्थ टैक्स अब तो नहीं है, लेकिन अगर किसी प्रीवियस ईयर का है वो अगर है आपके प्रॉफिट एंड लॉस में। आपने किसी को सैलरी पे करी है, कहाँ पर, आउटसाइड इंडिया, उसके ऊपर टीडीएस नहीं काटा। आपने प्रोविडेंट फंड का पेमेंट किया, उसके ऊपर टीडीएस नहीं काटा। आपने जो एम्प्लॉयर को आप कोई परक्यूजिट, कोई बेनिफिट देते हो, उसके ऊपर टैक्स पे करना चाहिए एम्प्लॉय को, बट पे आपने कर दिया, उहुं, ये भी अलाउ नहीं करेंगे। तो ये वो खर्चे हैं या ये वो चीज़ें हैं, अगर आपने ये प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में लिखा है तो प्रॉफिट एंड लॉस में भले ही आप लिख दो, Income Tax इसको अलाउ नहीं करता है। ठीक है फ्रेंड्स, आइए देखते हैं इसके अलावा कौन-कौन सी चीज़ें हैं। देखिए फ्रेंड्स, पार्टनरशिप फर्म में क्या होता है भाई, दो या दो से ज़्यादा पार्टनर होते हैं, हमें पता है। तो जो पार्टनर अपने पार्टनरशिप फर्म में जो कैपिटल लगाते हैं, जो पैसा लगाते हैं, उसके ऊपर उन्हें इंटरेस्ट मिलता है या मिल सकता है। तो ठीक है, अगर कोई पार्टनरशिप फर्म है वो अपने पार्टनर को इंटरेस्ट पे कर रही है तो वो पूरा पूरा अलाउ हो जाता है, लेकिन कुछ लिमिट है। क्या लिखा हुआ है कि interest exceeding the rate specified in the partnership deed. जितना रेट लिखा हुआ है कि इतने परसेंट से पार्टनर को इंटरेस्ट मिलेगा डीड में, उतना ही खर्चा अलाउ होगा, या फिर 12%, which ever is lower. इसका क्या मतलब हुआ, अगर आपने पार्टनरशिप डीड में ये लिखा हुआ है 15% से इंटरेस्ट मिलेगा, तो भी कितना मिलेगा आपको, सिर्फ 12%, क्योंकि क्या लिखा हुआ है, विच एवर is lower. मतलब आप तराजू के एक पलड़े में वो इंटरेस्ट लिखिए जो डीड में लिखा हुआ है, और दूसरे पलड़े पर लिखिए 12%, दोनों में से जो लोअर है उतना ही इंटरेस्ट आपको अलाउ होगा, बाकी डिसअलाउ हो जाएगा।
ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ तक समझ गए, आगे चलते हैं। उसी तरह फ्रेंड्स पार्टनरशिप, पार्टनरशिप फर्म जो होती है वो अपने सैलरी, मतलब अपने पार्टनर्स को सैलरी भी दे सकती है, और जितनी भी सैलरी वो पे करेगी कहाँ से, फर्म से पार्टनर को सैलरी जा रही है, तो खर्चे में अलाउ हो जाता है, लेकिन एक लिमिट है, उस लिमिट तक ही सैलरी अलाउ होगा। वरना अगर ऐसा ना लिखा होता लॉ में तो क्या होता, जितना प्रॉफिट आ रहा है उतना क्या दिखा देते लोग कि भैया पार्टनर को सैलरी जा रही है, और कभी कोई पार्टनरशिप फर्म प्रॉफिट में आती ही नहीं, ना कोई फर्म प्रॉफिट में आती, ना कभी कोई फर्म टैक्स पे करती। यहाँ पर टैक्स प्लानिंग हो सकती थी। उस टैक्स प्लानिंग को रोकने के लिए ये आप कह सकते हो कि प्रोविज़न, ये सेक्शन लाया गया कि कोई भी फर्म अपने पार्टनर को सैलरी तो दे सकती है, लेकिन एक लिमिट है। वो लिमिट क्या है, फर्स्ट 3 लाख लिखा हुआ है कि पहले 3 लाख तक कैसे निकालना है, 90% या 1.5 लाख, विच एवर इज हायर, ठीक है, और बैलेंस प्रॉफिट का 60%। एग्जाम्पल से समझते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। देखिए, किसी फर्म में प्रॉफिट हुआ है 6 लाख का, तो लॉ कहता है कि पहले 3 लाख तक तो 90% दे सकते हैं, तो पहले 3 लाख का 90% कितना हुआ, 2,70,000। फिर लॉ कहता है कि जो बैलेंस प्रॉफिट है उसका 60% निकाल लीजिए। तो भैया 6 लाख में से 3 गया, बैलेंस बचा 3 लाख, उसका 60% निकाल लिया, वो कितना हुआ, 1,80,000। यानी कि टोटल एक फर्म जो अपने, अ, पार्टनर्स को सैलरी दे सकती है, अगर उसका प्रॉफिट होता है 6 लाख तो कितना हो गया टोटल अलाउ लिमिट, 4.5 लाख। भाई 2,70,000, 3 लाख का 90% और फिर जो बैलेंस था उसका 60%, तो 2,70,000 में जब 1,80,000 ऐड किया तो कितना हो गया अलाउ, 4.5 लाख, 4,50,000। तो इतना रेम्यूनरेशन, इतनी सैलरी अलाउ होगी फर्म अपने पार्टनर को दे सकती है। अगर 4.5 लाख से ऊपर आपने प्रॉफिट एंड लॉस में डेबिट किया तो जितना भी आपने ऊपर किया है वो डिसअलाउ हो जाएगा। अगर आपने 4,80,000 दिखा दिया तो 4.5 लाख अलाउ हो जाएगा और 30,000 डिसअलाउ हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये सेक्शन समझ में आ गया, आगे चलें। इसके अलावा भी देखिए कुछ, अ, क्या कह, कह सकते हो आप कंडीशन है, जैसे आपने अपने ऑफिस में या अपने बिजनेस में किसी रिलेटिव को रखा हुआ है काम करने के लिए। अब देखिए होता क्या है भाई, मैं जितनी भी सैलरी देता हूं उस पर क्या होता है, मुझे पूरा पूरा अलाउ हो जाता है। अब वो मेरा रिलेटिव है, मैंने क्या बोला कि मैं एक काम करूंगा, तुमको 2 लाख सैलरी दिखाऊंगा बैंक से, और फिर मैं क्या करूंगा, तुम एक काम करना बैंक से 1.5 लाख रुपए कैश निकाल के मुझे दे देना। तो वैसे क्या फ़ायदा हो गया कि आपकी सैलरी, जो आपकी सैलरी थी 50,000, वो तो आपको मिल गई, मेरा दो लाख का खर्चा मैंने बुक कर लिया, मेरा प्रॉफिट कम हो गया तो मुझे टैक्स कम पे करना पड़ेगा, और डेढ़ लाख रुपए का क्या हो गया, ब्लैक मनी भी आ गया। तो पेपर पे मैं दिखा रहा हूं कि सैलरी जा रही है दो लाख, जबकि एक्चुअल में सैलरी कितनी है, सिर्फ पचास हजार। डेढ़ लाख वो क्या करता है, अकाउंट से निकाल के मुझे दे देता है, तो मेरे पास डेढ़ लाख रुपए का ब्लैक मनी भी आ जाता है। अच्छा, ऐसा कब पॉसिबल हो सकता है? ज़्यादातर रिलेटिव्स के केस में। तो ये कहा जाता है कि आप रिलेटिव को एक्सेसिव पेमेंट नहीं कर सकते हैं। अगर आपके ऑफिस में कोई पोस्ट खाली है, वहाँ पर आप नॉर्मल बंदे को जितनी सैलरी देते उतनी ही सैलरी आप दे सकते हो किसको, अपने रिलेटिव को। अगर आपने कोई एक्सेसिव पेमेंट किया वो डिसअलाउ हो जाएगा। ये है इस सेक्शन का मतलब। अब आगे देखते हैं, ये बहुत सिंपल सा है। अगर आपने कोई खर्चा किया है, कैसे, कैश में, और वो जो खर्चा है वो, वो ज़्यादा है दस हज़ार से, तो दस हज़ार से ऊपर अगर आपने कैश में कोई खर्चा किया तो वो डिसअलाउ हो जाएगा। तो क्या मतलब निकला, अगर आपको दस हज़ार से ऊपर कोई खर्चा करना है, कोई एक्सपेंडिचर करना है, तो वो आप फ़ोन पे, पेटीएम, चेक ऐसे ही कर सकते हैं, ठीक है। आप कैश में नहीं कर सकते हैं, और जो बियरर चेक होता है उसमें भी नहीं कर सकते हैं, क्रॉस चेक में कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ तक चीज़ें समझ में आ रही हैं, आगे चलें। उसके अलावा एक छोटा सा प्रोविज़न है कि अगर आप किसी नॉन स्टैट्यूटरी फंड में करते हो कंट्रीब्यूशन तो वो भी डिसअलाउ हो जाएगा। एक होता है ग्रेजुटी फंड अप्रूव्ड, जो गवर्नमेंट अप्रूव करती है। अगर कोई अनअप्रूव्ड ग्रेजुटी फंड है, वहाँ भी अगर आप कोई प्रोविज़न कर रहे हो, कंट्रीब्यूशन कर रहे हो, तो वो भी क्या हो जाएगा, डिसअलाउ हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ तक हमें चीज़ें समझ में आ रही हैं। कहीं कोई कन्फ्यूज़न हो आप मेरे Telegram Channel पर मुझसे पूछ सकते हैं। मेरा जो नंबर है उससे आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मुझे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। और कोई कन्फ्यूज़न रह जाता है तो आप वीडियो को रिवाइंड करके दोबारा उस चीज़ों को देख सकते हैं। अच्छा, अब बात कर लेते हैं सेक्शन 43 बी की। ये कहता है, ये कोई लिमिट नहीं लगा रहा है कि हाँ इतने परसेंट अलाउ, इतने परसेंट डिसअलाउ, ये किया तो अलाउ, वो किया तो डिसअलाउ, नहीं। ये सिंपल ही कह रहा है कि भैया कुछ ऐसे डिडक्शंस हैं जिनको अगर आप पे करोगे तभी हम अलाउ करेंगे, अगर आपने पे नहीं किया तो हम अलाउ नहीं करेंगे। सिंपल सी बात है, ठीक है। वो क्या है, जैसे कोई आउटस्टैंडिंग अमाउंट, ठीक है, has to be paid before due date of filing of return. आपने कुछ दिखा रखा है कि ये पैसा मुझे किसी को देना है, ठीक है, कोई GST ड्यू है, कुछ भी ड्यू है, GST पेबल है, और जो due date of filing of return होती है वो अगर हम बात करें तो थर्टी फर्स्ट जुलाई है सपोज, ठीक है, तो थर्टी फर्स्ट जुलाई तक आपको रिटर्न फाइल करना है। तो थर्टी फर्स्ट जुलाई से पहले पहले आपको वो जो आउटस्टैंडिंग है ना वो आपको पे कर देना चाहिए। अगर पे नहीं किया तो डिसअलाउड।
कोई टैक्स, कोई ड्यूटी जो आपको गवर्नमेंट को पे करना है वो भी सिर्फ ड्यू करने से काम नहीं करे चलेगा, एक्चुअल में आपको पे करना है। आप किसी प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूशन करते हो तो ड्यू नहीं, आपको जब तक आप एक्चुअल में प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूशन नहीं कर दोगे आपको खर्चा अलाउ नहीं होगा। उसी तरह कोई बोनस कमीशन है, इंटरेस्ट ऑन लोन, आपने प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में लिख दिया कि interest due on CC, cash credit या टर्म लोन, तो इंटरेस्ट ड्यू की एंट्री आपने करी है, आपको ऐसे खर्चा अलाउ नहीं होगा जब तक आप एक्चुअल में उसका पेमेंट नहीं कर दो, नहीं कर दोगे, ठीक है। उसी तरह लीव सैलरी है एम्प्लॉयज़ को, तो ये वो खर्चे हैं कि अगर भले ही आप ड्यू बेसिस पे अपने बुक्स ऑफ अकाउंट बना रहे हो, लेकिन फिर भी जब तक आप एक्चुअल पेमेंट नहीं कर देते हो इन सारे खर्चों का, तब तक आपको उसका डिडक्शन भी अलाउ नहीं होगा। अच्छा फ्रेंड्स, अब हम लोग ये सोच रहे होंगे सर अगर डिसअलाउ नहीं होगा तो उसका क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, क्या हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, आपने खर्चा बुक किया, खर्चा बुक करने से क्या होता है, आपकी इनकम कम हो जाती है। जब इनकम कम हो जाएगी, ठीक है, प्रॉफिट कम हो जाएगा, तो आपको टैक्स कम पे करना पड़ेगा। अब अगर आपने कुछ ऐसा खर्चा डेबिट कर रखा है जो Income Tax के नज़रों में डिसअलाउ होना चाहिए, मतलब डिसअलाउ हो जाएगा, तो अब क्या हो जाएगा, आप, आपके, आपके हिसाब से तो प्रॉफिट कम है, Income Tax के हिसाब से प्रॉफिट ज़्यादा है, तो फिर आपको ज़्यादा टैक्स पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमेशा जब भी प्रॉफिट एंड लॉस आप प्रिपेयर करेंगे, हमेशा अपने माइंड में क्या रखेंगे कि मैं वही चीज़ें डेबिट करूं जो Income Tax में अलाउ हो, और कोई भी रूल्स Income Tax का छूटना नहीं चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कोई ऐसा प्रोविजंस जो आपसे छूट जाए और उससे, उसकी वजह से क्या हो, आपको ज़्यादा टैक्स पे करना पड़े, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ तक हमें समझ में आ, आ रहा है क्या क्या चीज़ें डिसअलाउ हो जाती हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब हम ये देखेंगे कि जो लोग बिजनेस करते हैं, किसी प्रोफेशनल में रहते हैं, उन्हें कौन सा आईटीआर फाइल करना होता है, ठीक है फ्रेंड्स। क्या वो ITR 1 फाइल करें, 2 करें, 3 करें, 4, 5, 6, 7, कौन सा आईटीआर उन्हें फाइल करना होता है। वैसे फ्रेंड्स किसको कौन सा आईटीआर फाइल करना है वो वीडियो मेरे channel पे पड़ा हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हैं डिटेल में। सिर्फ ये नहीं कि कौन सा आईटीआर फाइल करना है, उस आईटीआर को कैसे फाइल करना है Income Tax की वेबसाइट से, ये हम पढ़ेंगे अपने अगले वीडियो में। तो अगला वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, उसमें हम लोग Income Tax की वेबसाइट पे जाके जैसे ITR 1 फाइल करना सीखा था वैसे ही बिजनेस आईटीआर फाइल करना देखेंगे। तो अगला वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, उसमें हम बिजनेस आईटीआर फाइल करना सीखेंगे। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए stay safe, stay healthy. Channel को लाइक करो और सब्सक्राइब भी कर लो, शेयर करो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए। गुड।